Welcome Diploma online classes. आज हम इस वीडियो में देखेंगे Orthographic Projection का नेक्स्ट क्वेश्चन। इससे पहले हम लोगों ने एक क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे उसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ जा करके आप उस क्वेश्चन को भी तैयार कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन आपके सामने है। आज हम इसे सॉल्व करेंगे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन दोनों में ही इसे समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से इसे सॉल्व किया जाएगा। एग्जाम में आपको आएगा इस तरीके से ऑब्जेक्ट दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि इसे थर्ड एंगल में या फिर फर्स्ट एंगल में ड्रा करिए और उसका टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और साइड व्यू को दर्शाइए। तो अक्सर एग्जाम में फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन पूछा गया है, तो हम लोग फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन बनाएंगे और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन के बारे में भी समझेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में इस इमेज में क्या बनेगा। जैसे कि हम लोग फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन हम लोग इधर देखते हैं, अगर फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में पूछेगा, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में जो फ्रंट व्यू बनेगा वो ऊपर बनेगा एक्स वाई लाइन के, और फिर टॉप व्यू जो है उसके नीचे बनेगा, और साइड व्यू में क्या होगा, इधर बनेगा हम लोग का राइट साइड व्यू और इधर बनेगा left side view, right sorry इधर लेफ्ट साइड व्यू और राइट साइड व्यू, फर्स्ट में उल्टा हो जाता है। ठीक है, और थर्ड में क्या होगा, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या होगा, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में टॉप व्यू ऊपर बनेगा और फ्रंट व्यू नीचे बनेगा, और फ्रंट व्यू के साइड में क्या बनेगा, इधर बनेगा राइट साइड व्यू, इधर बनेगा लेफ्ट साइड व्यू। राइट में राइट बनेगा, लेफ्ट में लेफ्ट बनेगा, लेकिन फर्स्ट वाले में क्या होता है, ये चीज़ें उल्टी हो जाती हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि फर्स्ट एंगल में इसका इमेज किस तरीके से बनेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ये क्लियर कर लेते हैं कि कौन सा फ्रंट व्यू है। जैसे कि हम देख रहे हैं इधर से जो एरो दिखाया गया है ये हमारा फ्रंट व्यू है, लिखा भी गया है फ्रंट, और इधर से है साइड व्यू, और टॉप व्यू हमेशा ऊपर से ही होता है, ये बताने की बार बार आवश्यकता नहीं है। ठीक है, ये हमारा क्या होगा, ये हमारा टॉप व्यू होगा। ठीक है, टॉप व्यू हमेशा टॉप से होगा। तो सबसे पहले हम लोग को बनाना है फ्रंट। फ्रंट में कौन सी चीज़ें आएंगी ये हम इसे समझ लेते हैं। ठीक है, इस इमेज में हम लोग समझ लेते हैं। जैसे फ्रंट से हम लोग देखेंगे तो हम लोग को दिमाग में ये रख के चलना है, फ्रंट से जो सामने की दीवार होगी वही दीवार दिखाई देगी, ना ही वो ऊपर का छत दिखाई देगा, ना ही किसी साइड की तरफ का, चाहे लेफ्ट साइड हो चाहे राइट साइड हो, किसी भी साइड की तरफ का कोई भी दीवार नहीं दिखाई देगा, केवल फ्रंट की दीवार दिखाई देगी। ठीक है, तो हम फ्रंट से देखेंगे तो ये वाली यहाँ से यहाँ तक की जो दीवार है ये हमें दिखाई देगी। ठीक है, ये वाली दीवार जो है हमें दिखाई देगी। ठीक है, इसके अलावा ये दीवार दिखाई देगी, ये तो छत हो जा रहा है, छत हमें नहीं दिखाई देगा। इसके अलावा ये दीवार दिखाई देगी। ठीक है, जब हम इसे फ्रंट से देखेंगे तो सामने वाली दीवार और ये दीवार और ये दीवार, ये छत जो है इनको नहीं दिखाई देगा, छत हमें टॉप से दिखाई देगा। और इधर से देखेंगे तो हमारा क्या है, इधर साइड व्यू है, इधर साइड व्यू दिखाई देगा। ठीक है, अब देखिए, अब हमें क्या करना है, अब हम मान लीजिए साइड से देखते हैं। जब हम साइड से देखेंगे, साइड से अगर देखते हैं तो हमें ये वाली दीवार दिखाई देगी, ठीक है, ये दीवार दिखाई देगी। इस दीवार को अलग तरीके से रिप्रेजेंट कर लेते हैं हम लोग। ये दीवार दिखाई देगी। इसके अलावा और क्या दिखाई देगा, इसके अलावा ये दीवार भी दिखाई देगी। साइड से देखेंगे तो ये दीवार और फिर ये दीवार भी दिखाई देगी, ठीक है, ये दीवार भी हम लोग, ये वाली दीवार दिखाई देगी, साथ ही में ये दीवार दिखाई देगी, ठीक है। और जब टॉप से देखेंगे, ऊपर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा, ऊपर से देखेंगे तो हमें ये ऊपर की छत दिखाई देगी, जिसको हम लोग हैचिंग नहीं किए हुए हैं, ठीक है। तो कौन कौन सी छत दिखाई देगी, पहले तो ये छत दिखाई देगी, ठीक है, ये छत दिखाई देगी, ये पूरा छत हम लोग को दिखाई देगा टॉप से। टॉप से देखने पे कोई भी साइड का दीवार या फिर फ्रंट का दीवार नहीं दिखाई देगा, केवल ये टॉप ही दिखाई देगा, मतलब कि छत ही ऊपर देखने पे दिखाई देगा और कुछ भी दिखाई नहीं देगा, ठीक है। ये भी छत दिखाई देगा और इसके अलावा ये वाली छत भी दिखाई देगी, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग अगर फर्स्ट एंगल बना रहे हैं तो सबसे पहले फ्रंट व्यू बनाएंगे, फ्रंट व्यू के जस्ट नीचे टॉप व्यू बनाएंगे और टॉप फिर जो है टॉप व्यू बन जाने के बाद फ्रंट के फ्रंट के राइट साइड में लेफ्ट साइड भी बनाएंगे और फिर फ्रंट के लेफ्ट साइड में राइट साइड भी बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम लोगों ने पहले ही तैयार कर रखा है, ठीक है। ये हमने खींच लिया है, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था किस तरीके से इसे खींचना है, ठीक है। तो इसे क्या करना है, पहले हॉरिजॉन्टल और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन खींचने के बाद से एक एक सेंटीमीटर का गैप दे करके टू एच पेंसिल का यूज़ करते हुए खींचना है। बीच वाला जो हम लाइन खींचेंगे वो एच बी से होगा और किनारे किनारे जो लाइन खींचेंगे वो टू एच से, मतलब कि हल्की पेंसिल से खींचा जाएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो हम लोग यहाँ पे जो है हम जो है इसको फ्री हैंड बनाएंगे, लेकिन आपको स्केल का यूज़ करके डायमेंशन को मेजर करके बनाना है, ओके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बनाएंगे फर्स्ट एंगल बना रहे हैं तो फ्रंट व्यू बनाएंगे। तो फ्रंट व्यू में देखें क्या दिखाई दे रहा है, हाँ, हमको ये वाला दीवार दिखाई दे रहा है और ये और ये दिखाई दे रहा है, ठीक है, जैसा कि हमने अभी समझा है। तो यहाँ से यहाँ तक की डायमेंशन कितनी है, 120 है और यहाँ से यहाँ तक तो 64 है, ठीक है। और इसकी मोटाई कितनी है, इसकी मोटाई इसकी मोटाई यहाँ देखेंगे तो यहाँ ये थ्री इंटू सिक्सटीन, मतलब कि इसकी मोटाई कितनी है, सोलह एम एम है। सोलह ये है, सोलह ये है, सोलह ये है, इसलिए एक बार साथ लिख दिया है थ्री इंटू सिक्सटीन, ठीक है। ये सोलह एम एम है तो यही यहाँ पर भी सोलह एम एम होगा। तो हम क्या करेंगे, वन ट्वेंटी जाएंगे, फिर सिक्सटी फोर जाएंगे, फिर सिक्सटीन जाएंगे और फिर नीचे आएंगे। नीचे कितना आएंगे, इसके लिए क्या करेंगे, सोलह ऊपर जाकर के इसको आगे तक बढ़ा लेंगे। कितना आगे बढ़ाएंगे, सौ तक बढ़ाएंगे और ये कितना है, एक सौ बीस तक है, ठीक है। तो ये काम हम लोग करना स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ से हम लोग इसे स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से स्टार्ट करने के क्या करते हैं कि एक सौ बीस एम एम, एक सौ बीस एम एम मान लेते हैं कि यहाँ तक है, आपको मेजर करके बनाना है। हम एक सौ बीस एम एम यहाँ से यहाँ तक खींच लिए, ठीक है। इसके बाद इसकी लंबाई कितनी है, सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर हम यहाँ तक लेते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, सिक्सटी फोर है। और फिर इस, इसकी लंबाई कितनी है, सोलह एम एम है, तो हम सोलह एम एम ले लिए, यहाँ से यहाँ तक सोलह एम एम है, ठीक। और फिर ये भी कितना होगा, सोलह एम एम होगा, तो यहाँ से भी हम यहाँ तक सोलह एम एम नाप लिए, ठीक है। और इसको इसी के समांतर सौ एम एम तक बढ़ा देंगे। कहाँ तक बढ़ा देंगे, सौ एम एम तक बढ़ा देंगे। और फिर ये डिस्टेंस आएगी तो यहाँ पे इसको मिला लेंगे, ठीक है। तो ये वाली दीवार जो फ्रंट से दिखाई दे थी ये हमने यहाँ पे बना लिया है, ठीक है। जो कि यहाँ से यहाँ तक कितनी है, यहाँ से यहाँ तक इसकी, ये सब स्केल से आपको करना है, बार बार बता रहे हैं, ठीक है। फ्री हैंड कुछ नहीं करना, सब स्केल लगा करना है। टाइम बहुत कम बचा है एग्जाम पास में, तो हम इसको इस तरीके से बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, ये है सिक्सटी फोर, ये है सिक्सटी फोर एम एम, हो गया। अब देखिए ये जब हो जाएगा तो अब हमें क्या दिखाई देगा, ये हमें ये दीवार दिखाई देगी और ये दीवार दिखाई देगी, ठीक है। अब समझने की बात है कि ये जो लाइन है और ये लाइन क्या हो जाएगी, कॉमन लाइन हो जाएगी। जब फ्रंट से देखेंगे तो इस लाइन के पीछे ये लाइन ढक जाएगी, ठीक है। तो ये लाइन हम बना बनेगी जो कि हमने पहले ही बना लिया है। अब इसके बाद से ये वाली ऊंचाई दिखाई देगी, तो ये ऊंचाई कितनी है, सोलह एम एम है, और ये भी ऊंचाई सोलह एम एम, तो ये लाइन मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद से ये लाइन इस लाइन से ढक जाएगी, तो इसकी ऊंचाई कितनी आए, सोलह एम एम, और फिर ये भी सोलह एम एम, फिर ये लाइन बन जाएगी, यानी दोनों को हम एक तरह बना सकते हैं। तो होगा क्या, सोलह एम एम यहाँ तक आ जाएगा और फिर एक सोलह एम एम यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। तो एक सोलह एम एम यहाँ तक बनाएंगे, फिर सोलह एम एम बनाएंगे, फिर इसको यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे, तो ये वाली दीवार हमारी बन गई जो सामने दिखाई देती। फिर इस वाले के लिए हम इसको मिला देंगे यहाँ से यहाँ तक, तो तीनों बन गए। जब हम नाप के बनाएंगे, मेजर करके बनाएंगे, तो तीनों एकदम बराबर आ गए, क्योंकि ये भी सोलह है, ये भी सोलह है और ये भी सोलह एम एम ही है, ठीक है। तो फ्रंट भी बन गया। फ्रंट भी हमें ये दीवार दिखाई दे रही थी, ये दिखाई दे रही थी और ये दिखाई दे रही थी, वो तीनों ही चीज़ यहाँ पे बन गया है, ठीक है। अगर डायमेंशन शो करना चाहें तो यहाँ पे आप इस तरीके से डायमेंशन शो कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो डायमेंशन है वो थ्री इंटू सिक्सटीन का यहाँ पे ये डायमेंशन है, ठीक। अब क्या करना है, हर इसके हर एक पॉइंट का प्रोजेक्शन नीचे की तरफ प्रोजेक्शन लेना है, प्रोजेक्ट करना है। तो हम इसे प्रोजेक्ट कर लेते हैं टॉप व्यू बनाने के लिए। तो क्या करेंगे, यहाँ से इसको रखेंगे और इसको सीधे ही नीचे की तरफ प्रोजेक्ट कर देंगे, ठीक है। और दूसरा पॉइंट क्या है, ये है, तो इसको भी सीधा रख करके इसको यहाँ से यहाँ तक प्रोजेक्ट कर देंगे। इसके अलावा ये है और ये तो बना हुआ है। अब क्या बनाना है, नीचे क्या बनेगा, ये हमारा बन गया फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू, ठीक है। और नीचे क्या बनेगा, नीचे बनेगा टॉप व्यू। टॉप व्यू ऊपर से देखेंगे क्या दिखाई देगा, ये चीज़ हम लोग देखना है। टॉप व्यू से ये छत दिखाई देगा, ये छत दिखाई देगा और ये छत दिखाई देगा और ये वाली छत दिखाई देगी। टॉप व्यू हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं क्योंकि यहाँ से हमको सटा करके बनाना है, ठीक है। तो हम देखेंगे यहाँ से यहाँ तक सौ एम, तो सौ एम ये तो कोई एक, ये एक सौ बीस है, पूरा यहाँ से यहाँ तक एक सौ बीस है, ठीक है। सौ कहाँ से कहाँ तक है, सौ यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, सौ यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। तो ये सौ एम का डिस्टेंस हमने ऑलरेडी यहाँ से इसका प्रोजेक्शन ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, हंड्रेड है, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस हंड्रेड है। तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस को हम यहाँ पे इस तरीके से सीधे मिला देंगे, अब नापने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। और उसके बाद इसकी मोटाई कितनी है, सोलह है, तो इसकी भी मोटाई सोलह ही है, तो इसको यहाँ से यहाँ तक बढ़ा लेंगे, ठीक। अब यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, नब्बे एम एम है, तो हम क्या करेंगे, ये ये डिस ये नब्बे है तो ये भी कितना होगा, नब्बे ही होगा। ये नब्बे है तो यह यही डिस्टेंस यहाँ भी होगी, यहाँ भी होगी और यहाँ भी होगी, तो ये भी नब्बे होगा। तो ये नब्बे हम लोग बनाने के लिए यहाँ से यहाँ तक नब्बे नाप लेंगे। मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक ये नब्बे है, अब नाप करके यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे, ठीक। अब जब टॉप से देखेंगे तो ये छत, ये छत, ये छत, क्योंकि ये सीढ़ी नुमा है, लेकिन टॉप से देखेंगे तो सब एक समतल में दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस भी कितनी होगी, नब्बे होगी, एक समतल में दिखाई देगा, लेकिन ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन भी दिखाई देगी। ये लाइन जो है इस लाइन के नीचे आ जाएगा, ये लाइन इस लाइन के नीचे आ जाएगा, ये लाइन इस लाइन के नीचे आ जाएगा, तो एक एक लाइन जो है ऊपर दिखाई देगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ नब्बे भी ले लेंगे, यहाँ से यहाँ तक कितना है, नब्बे है, तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे, इसी के सीधे में यहाँ नब्बे जो है ले लेंगे, ठीक, इस तरीके से। और सीढ़ी की चौड़ाई कितनी है, तीस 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 एम एम, तभी ना हो नब्बे हुए हुआ है, तो क्या करना है, तीस, इधर भी तीस और इधर भी तीस और इधर भी तीस, ठीक है। यहाँ से हम ला देंगे, सॉरी यहाँ तक सीढ़ी कहाँ तक है, यहाँ तक है, उसमें नहीं गया, ठीक है। और ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये हमारा हो गया, ये इसमें नहीं होगा। ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया है टॉप व्यू। लिख लेते हैं, ये हमारा क्या है, टॉप व्यू, ठीक। इसमें डायमेंशन क्या शो कर सकते हैं, इसमें डायमेंशन शो कर सकते हैं। देखिए यहाँ सौ दिखा दिया तो यहाँ सौ नहीं दिखाना है, यहाँ एक सौ बीस दिखा दिया तो यहाँ एक सौ बीस नहीं दिखा सकते, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमको ये दिखाना पड़ेगा, ये हमारा कितना है, ये हमारा नब्बे एम एम है। ये स्केल से आप यहाँ पे इस तरीके से दिखा करके यहाँ एरो हेड बना देंगे, ठीक है। और ये दिखाना है कि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, एक एक को दिखा सकते हैं चाहे तो, ठीक है। ये हमारा तीस है और ये भी तीस है और ये भी तीस है। तो यहाँ से यहाँ तक आप एरो बना देंगे, यहाँ भी एरो बना देंगे इस तरीके से, यहाँ भी एरो बना देंगे और सफाई से यहाँ भी इस तरीके से भी एरो बना देंगे। तो हो गया तीस तीस तीस, ठीक है। अब हमें क्या बनाना है, अब हमें साइड व्यू बनाना है, ठीक है। तो साइड व्यू कौन सा साइड व्यू बनेगा, यहाँ पे हम बनाने जा रहे हैं तो यहाँ पे हमारा राइट साइड व्यू बनेगा और राइट साइड किधर है, इधर है, इधर का व्यू हम लोग यहाँ पे बनाएंगे। तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए करना ये है कि इस सारे पॉइंटों को हमको प्रोजेक्ट करके बीच वाली लाइन तक, जो मेन लाइन हमारी है, यहाँ तक लेके आना है। सारे प्रोजेक्शन को बीस तक प्रोजेक्ट करना है, याद है बीस तक, कोई आगे यहाँ तक लेके नहीं जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, तो कंपास का यूज़ करना है, ठीक है, कंपास का यूज़ करना है। और ये बीच वाला जो सेंटर है, ये सेंटर इसको सेंटर लेना है, इसको हमेशा ही सेंटर लेना है। लेते हैं सेंटर, लेते हैं इसको यहाँ से, यहाँ से सेंटर लेते हैं और इसको मेजर करते हैं, नाप करके और इसको यहाँ से बीस तक खींच लेंगे, बीस तक खींचेंगे, पहले या ऊपर नहीं ले जाएंगे, ठीक है। यहाँ इसको यहाँ से यहाँ तक और फिर इसको यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, और फिर इस वाले को यहाँ से यहाँ तक, ठीक। तो ये इसी पे आएगा, थोड़ा सा आगे निकल गया है, ठीक है। बाकी को क्या करेंगे, ऊपर की तरफ लेके जाएंगे, वर्टिकली जो है इसको ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे, इसको वर्टिकली ऊपर की तरफ बढ़ाते हुए चले जाएंगे, ठीक है। जितनी आवश्यकता हो उतनी ही हम उसको ऊपर की तरफ बढ़ा लेंगे, ठीक है। इसके बाद से इसको भी हम क्या करेंगे, आगे की तरफ बढ़ा लेंगे, ठीक है, बराबर बराबर डिस्टेंस लेते हुए इसको भी आगे की तरफ बढ़ा लेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या बनाएंगे, यहाँ बनाएंगे हम लोग राइट साइड व्यू, ठीक है। देखते हैं हम लोग राइट साइड व्यू क्या बनेगा। तो राइट साइड व्यू में ये दिखाई, साइड व्यू से क्या साइड व्यू से ये दिखाई देगा और ये दिखाई देगा। जब राइट साइड से देखेंगे तो ये दीवार आ जाएगी, तो ये सीढ़ी तो दिखाई देगा नहीं, जो सीढ़ी बन रहा है ये सीढ़ी नहीं दिखाई देगा। जो चीज़ दिखाई नहीं देती उसे हम लोग क्या करते हैं, हिडन लाइन से दिखाते हैं। तो ये सीढ़ियाँ जो हैं हिडन लाइन के द्वारा दिखाई जाएंगी। ये जो सीढ़ी आएगी वो सब हिडन लाइन से दिखाई जाएगी। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इस दीवार को बनाते हैं। दीवार कितने की है, सिक्सटी फोर की है और यहाँ से यहाँ तक नब्बे की है, ठीक है। तो हम देखेंगे यही चीज़ घूम करके ऐसे आया है, ठीक। तो ये चीज़ पूरी दीवार कौन सी है, ये वाली दीवार है जो कि यहाँ बनी है और ये पूरा घूम के यहाँ पे आया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक इसको गाढ़ा कर देंगे और ये चीज़ पूरा यहाँ से यहाँ तक आया हुआ है, तो हम इसे इस तरीके से मिला देंगे, ठीक। ये पूरा हमारा बन गया। जब हम उस साइड से देखेंगे तो ये पूरा दीवार बराबर दिखाई देगा। अब इसमें सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, ठीक है। तो सीढ़ियाँ कहाँ से बनेंगी, इस साइड से बनेंगी, क्योंकि हम उधर देखेंगे तो ये पहले ऊपर आएगा, फिर नीचे, फिर नीचे, ठीक है। अगर हम इधर देखते हैं फिर नीचे होता तो ऊपर, तो ऊपर, ठीक है। उधर देखेंगे उल्टा, उधर देखेंगे तो ये ऊपर, फिर नीचे, फिर नीचे, ठीक है। इधर देखेंगे तो ये सीढ़ी पहले है, फिर ये सीढ़ी है, फिर ये सीढ़ी है, फिर ये सीढ़ी है, इस तरीके से सीढ़ी बनेगी। लेकिन ये कैसे बनेगी, ये डॉटेड बनेगी, क्योंकि दीवार की वजह से ये सीढ़ियाँ दिखाई नहीं देंगी, ठीक है। तो ये हिडन लाइन का यूज़ करते हुए ये सीढ़ियाँ बनेंगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, ये पूरी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इसे हम लोग थोड़ा सा डार्क करके देख लेते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक पूरा दीवार होगा, ठीक है। ये चीज़ और इस दीवार में ये हमारा ये हिडन होगा, क्योंकि सीढ़ी दीवार की वजह से पीछे की तरफ ढक जा रही है, ठीक है। तो ये छुप जा रहा है इस नाते से हिडन लाइन से दिखाया जाएगा, ठीक है। ये हो गया। इसमें इसको भी दिखा देते हैं कि ये हमारा टॉप व्यू है, हमारा टॉप व्यू है और ये यहीं तक आएगा, और ये यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक है। ये लाइन यहाँ तक आ सकती है इसमें, ठीक। और ये यहाँ से यहाँ तक होगा। इसके बाद से इसमें जो हमारा फ्रंट व्यू है वो इस तरीके का होगा। बस, और इसको यहाँ से यहाँ तक, अब इसको मेजर करके बनाइएगा, मेजर करके बनाएंगे तो एकदम एक्यूरेट, बिना मेजर के तो बनाना ही नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा अब ये क्वेश्चन पूरी तरीके से सॉल्व हो गया है, ठीक है। अगर इसमें समझने में कोई समस्या हो तो आप कमेंट करिए, कमेंट करेंगे तो उसके बेसिस पे हम दूसरे वीडियो में आपके अकॉर्डिंग वीडियो बनाने का कोशिश करेंगे जैसा आप चाहते हैं, ठीक है। तो हमने समझाने का पूरा कोशिश किया है, अगर कोई चीज़ें मिस हो गई हो, कुछ चीज़ समझ में ना आई हो तो आप बता सकते हैं। थर्ड एंगल में क्या होगा इसे भी देख लेते हैं थोड़ा शॉर्ट में कि थर्ड एंगल में क्या होगा। थर्ड एंगल में क्या होता है, जैसे कि हमने यहाँ बताया है कि टॉप व्यू क्या होता है, ऊपर बनेगा। तो टॉप व्यू इसमें क्या होता है, टॉप व्यू ये है, तो शॉर्ट में यहीं पर हम देख लेते हैं इस तरीके से लाइन खींचने के बाद से ये जो टॉप व्यू है वो यहाँ बन जाएगा, सेम टू सेम इससे कॉपी हो जाएगा जैसा ये बना है, जिस डायमेंशन में बना है, ठीक है। एक सेकेंड, इसको ही बना लेते हैं हम, ठीक है। जो ये इमेज बना हुआ है वो टॉप व्यू में, टॉप व्यू कहाँ बनेगा, ऊपर बनेगा। टॉप व्यू तो ही इसको हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे इस तरीके सेम जैसे डायमेंशन आपके बनाए गए हैं सेम वैसे ही इसको हम लोग यहाँ पे ऊपर बना लेंगे, ठीक है। इसको हम लोग यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है। फ्रंट भी ऊपर था, इसको इसी के नीचे बना देंगे, इसका प्रोजेक्शन ले लेंगे, इसका प्रोजेक्शन नीचे की तरफ आ जाएगा और उसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे बना देंगे, ठीक। यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक है, सेम वैसे ही जैसे ये है उसको बस नीचे रख देंगे, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया था, टॉप व्यू, ये हमारा हो गया फ्रंट व्यू। और फ्रंट व्यू के साइड में साइड, फ्रंट के हमेशा साइड में बनता है। अब जो काम करते थे वहाँ पे, अब इसको यहाँ करना है, सारे प्रोजेक्शन को यहाँ तक ले आना है, ठीक है। यहाँ कंपास रखना है, इसको फिर ऐसे घुमा देना है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और इसको वर्टिकली नीचे की तरफ लेकर के चले आना है और इसको आगे की तरफ बढ़ा लेना है इस तरीके से, ठीक है। तब जो साइड व्यू बनेगा, तब साइड व्यू ये बनेगा और ये साइड, साइड व्यू तब यहाँ देखेंगे, साइड व्यू में क्या होगा, ये पूरा हमारा यहाँ से यहाँ तक ये हमारा तब डार्क हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और जो हिडन लाइन बने तब ये जो बनेगा सीढ़ी तब इधर से बनेगा और ये क्लियर बनेगा, हिडन नहीं बनेगा, ठीक है, तब क्लियर बनेगा। तब ये हमारा हो जाएगा इस साइड से जब देखेंगे तो राइट राइट साइड बनेगा, ठीक है। तो हमारा एक मिनट, तो थर्ड में टॉप व्यू ऊपर, फ्रंट व्यू नीचे, और इधर जगह राइट साइड व्यू और इधर जगह लेफ्ट साइड व्यू, तो हमारा राइट लेफ्ट सही हो जाएगा लेफ्ट साइड व्यू, ओके। तो ये हमारा पूरी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हमने फर्स्ट एंगल में क्वेश्चन को बनाया और फिर थर्ड एंगल में उसे हम थर्ड एंगल में उसे हम लोगों ने समझाया, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग क्या करेंगे, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में ही कर लेंगे ताकि हमें फर्स्ट एंगल के साथ साथ थर्ड एंगल प्रोजेक्शन भी क्लियर हो जाए, ठीक है। आपको वीडियो कैसा लगा, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, अभी ज़रूर से कमेंट करके बताएं बताएं। और जो आपके दोस्त अदर पॉलिटेक्निक में पढ़ रहे हैं उनके साथ भी वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो भी अपनी तैयारी कर सकें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. पच्चीस पच्चीस।